हेलो वाट्स अप गाईज मैंने मिस्मुनूत बादू थापा एंड आप सभी का बहुत बहुत स्वाद करना चाहूंगा मेरे आसम चैनल थापा टेक्निकल पर बताना चाहूंगा गाईज फाइनली हमने हमारा वेबसाइट कंप्लेट कर लिया विद इहलप फाइर बेस अब देख सकते हूं बहुत ज्यादा ओसम दिखाई दे रहा है एंड बैस पार गाईज आप बहुत ध्यान से देखो कि यह जो वेबसाइट है अगर मैं इसको कॉपी करता हूं ठीक है देखो मै इसको मैंने लाइब होस्ट कर दिया है फ्री में वह भी मैंने फाइर बेस पर ठीक है तो हमने अब भी इनकॉगनिटो मोड से कर रहा हूं ठीक है इनकॉगनिटो मोड से में डेटा फिल करूंगा और वो मेरे डेटा बेस पर आ जाएगा मैं आपको दिखाता हूं क्यों मेरे डेटा बेस पर कैसे आता ठीक है तो सबसे बेले डेटा फिल कर लेता हूं अब देख सकते हूं कि मैंने अपना यह एड्रेस फिल कर लिया जहां पर यह जो बिनो थापा तो चलो मेरा नाम है बाकि सब कुछ फेकि यह मोड नंबर भी मे टाबेस क्या डेटा बेस एक्चुल में मुझे मिला या नहीं इसमें डेटाबेस पर जाना चाहूंगा ठीक है अपना खुद का website हमने create की जिसमें contact us form भी हमने fill की उस पर अब user जो भी fill करेगा वो मेरे database पर आ रहा है और उसको मैंने free में host भी कर दिया और क्या चाहिए यार एक startup company के लिए तो यह तो सब कुछ free में ही मिल रहे है तो गाई से थाना कितना ज्याद awesome तो यही मैं आज आपको बताने आला हूँ कि आप कैसे create कर सकते हूँ और आप देख सकते हूँ कि मैंने complete step by step सब कुछ यहां पर लिख दिया अभी मैं आपको यह लेकिन अगर आप step of further जाना चाहिए तो गाई तो गाई बताना चाहूँगा कि आप लोगों के लिए में बहुत ही awesome news ला हूँ जहां पे ना हूँ गाई आप अपने मन प्रोजेक्ट या react प्रोजेक्ट या नोड प्रोजेक्ट को बहुत easily host कर सकते हो with the help of virtual private सबजिया इस बहुत ही ज़्यादा काम है 55% का उप चल रहा है उसके उपर से 7% का एक्स्ट्रा coupon code में आपको प्रोजेक्ट करने वाला with free domain for one year and SSL certificate free for lifetime इस जो आफर यह बहुत ही ज़्यादा exciting है even bigger than black friday sell मैं आपको लिख की देता हूं लेकिन यह सब कुस मैं आपको end में बताऊंगा तो देखते रहिएगा लेकिन फिलाल अभी हम देख लेते कि firebase की मदद से हम उसको free में कैसे host कर सकते है ठीक है तो दिखे गाई सबसे पहले करना है या host करना है या deploy करना है हमें स्टॉल करना पड़ेगा firebase CLI को and it's super duper easy command सब कुछ मैंने यहां पर प्रवाइड किया हुआ है तो simply आपको इसको copy करना है ठीक है npm install hyphen zee globally हमें इसको करना पड़ेगा and then firebase tools तो आपको copy करना है and तो आप देख सकते हूं कि guys मैं अपने root folder पर मैं चलूँगा and आपको इस तरकेस इसको लिग देना है तो आप देख सकते हूं कि guys command जो इसको मैंने copy कर ली है and then आपको enter hit कर देना guys यह आपके system पे depend करता कि कि कितना powerful processor है या जो भी RAM है ठीक है तो यह कुछ second लेगा यह जैसी complete होता मैं आपको मिलता हूं आप देख सकते हूं कि मेरा यह properly install हो चुका है globally हमने firebase CLI को install कर लिया ठीक है now second step यह बोलता है कि guys हमें अब login करना पड़ेगा firebase में and वो जो login है guys आपको website पे तो करना ही है साथी साथ हमें again अपने project पे आके भी करना है तो अब आप क्या करो guys आपको अपने main जो folder है जिसके CLS कर दे रहा हूं यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा firebase and then इस तरह की से login and make sure करना है कि आपने already यहाँ आप देख सकते हूं कि मैं already यहाँ पर login कर चुका हूं ठीक है तो आप जरूर login कर लिजएगा and then आपको enter hit कर देना है अगर आपको यह नहीं दिखाई दे रहा तो आपको maybe screenshot आप देख सकते हो यह दिखाई दे रहा होगा आपको okay hit कर देना है ने तो simply website पर आपको एक बार login करना है आपका automatic यहाँ पर फैच होके login हो जाएगा and once यह आपका complete हो जाता तो इसमें इसको हटा दे रहा हूं ठीक है अब आप देखी क्या करना है हमने दो steps complete कर लिए and now guys जो हमारा third step वो बोलता है initiate your project project को अब हमें initialize करना है and उसके लिए बहुत ही ज़्यादा simple command है firebase init github में क्या था git init यहाँ पे firebase init मनला बहुत ही ज़्यादा simple है copy करना है and आपको अपने project का जो main folder है वहाँ पे आना है and and then init ठीक है आप चाओ तो directly उसे copy paste कर सकते हो and this is it तो now अब आपका जो firebase हो इसमें initialize करने की कोशिस करेगा and यहाँ पर जो कुछ भी step में करने जा रहा हूं अगर आप भूल जाते हो तो बिल्कुल टैंसा मत लेना क्योंकि से सब कुछ है देखो firebase login firebase init तो यह जो दिखाई को host करने है तो ठीक है यहाँ पर हमें जाना पड़ेगा and I think हमें दो options मिलते है host के एक तो है configure files for firebase hosting दूसरा है for github action तो आम यह जो firebase hosting है उसको आपको space bar से पहले select करना होगा यहाँ पर आप देख सकते हो हलका asterick आ चुका green color में तो आपको पहले space bar को click करना है and then enter hit करना है else अगर आप बीना space bar के यह सोचोगे कि मेरा arrow तो यहाँ पर दिखा रहा है मतलब यहाँ पर नहीं आपको पहले space bar क्लिक करके उसको select करना है use an existing project because already मेरा यह जो project basically react firebase का website आप देख सकते हो adding firebase and real time database यह जो 15 वीडियो था वहाँ पर मैं आपको बता है कैसे आप easily firebase पर अपन website ठीक है तो मैं enter hit कर रहा हूं and if you don't know यह सब कुछ क्या हो रहा है I highly recommend please एक बार at least इस वीडियो को check out कर लिजे आपको मजा आ जाएगा ठीक है यह नहीं तो यह 15 वाला एक वीडियो देख लिजे आपको पता चल जाएगा ठीक है मैं यहाँ पर चलता हूं all right यहाँ पर website पर enter hit कर दूंगा ठीक है ना पूछ रहा what do you want to use as a public directory always index.html होता है and react के case में वह build folder के अंदर होता है अभी तक हमने build नहीं की लेकिन हम करेंगे तो फिर भी मैं यहाँ पर सिरकी से लिख दूंगा build this is it configure as a single page application obviously चलो yes कर देंगे and github पर करना है automation नहीं करना है तो no कर and this is it firebase initialization complete यह हमारा काम हो गया now अब आपको क्या करना है simply guys हमारा इतना कुछ हो चुका है तो आप देख सकते हूं कि यहाँ एक build folder बनके भी ready है लेकिन यह build folder में वो चीजे नहीं है जो हमें चाहिए था यह तो simply build folder जब हमने yes लिखा यहाँ पर तो बन गया and यहाँ पर दे मैंने वो भी यहाँ पर लिख रहा है अब देख सकते हूं सबसे टॉप पर npm run and then build आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पर मैं चलके npm run build and then enter hit कर दे तो अब आप धियान से देखना पहले सिर्फ और सिर्फ index.html था लेकिन यह देखो गया सभी images आ गया fav icon आ गया manifest आ चुका है robots देखो सब कुछ आ गया है यहाँ पर and this is it हमारा यह बनके ready मेरा complete will folder बनके ready हो चुका है now अब मुझे सिर्फ एक चीज़ करना है that is कि मुझे इसको firebase पे deploy करना है host करना है so now guys अब आपको इसको deploy करने के लिए simply लिखना पड़ेगा firebase deploy hyphen hyphen only hosting यह ना भी लिखो तो भी लेकिन अगर यह लिखते हो तो आप specific बता रहे हो कि सिर्फ मुझे hosting चाहिए and आपको enter hit कर देना ठीक है and again it will take sometimes maybe like हो सकता है 20 second या एक मिनट या कितना भी कुछ लेकिन I don't think कि यतना समय लेने वाला and boom guys आप देख सकतो deploy complete अब आपको क्या करना है यह जो आपको hosting URL मिलता है इ boom guys से देखिए मतलब यह है ना कितना awesome अपना खुद का website बिलकुल free में आपको देखो react website.web.app and आप देख सकता हमारा contact form है तो guys में क्या कर तो जल्दी से contact form को again feel कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं कि मैंने यहां पर जो कुछ भी लिखा सब fake है सिर्फ मेरे नाम को छोड़के ठीक है testing थापा नाव मुझे यह देखना है क्या मैंने इसको host किया क्या contact form वो करता है क्योंकि अगर contact form वो कर गया तो guys free में सब कुछ मिल गया और क्याची complete dynamic website free में मिल रहा है हमें सब कुछ तो मैं submit पर क्लिक करता हूँ and boom guys अब देख सकते हूँ data store okay सारे data गया पोच चुके तो guys अब मुझे simply क्या करना पड़ेगा मुझे यहाँ पर चलना है ठीक है यह तो चलो हमारा previous वाला है मैं क्या करता हूँ firebase पर चलता हूँ react firebase website इसको अमने यूज के आपको याद होगा अच्छे से तो real time database पर मुझे चलना है and मैं देखता हूँ क्या अभी मुझे वो data मिला या नहीं simply देख सकते हो user data records यहाँ पर में oh my god बहुस अभी data है and अगर यहाँ पर चलता हूँ and boom guys देखो टेस्टिंग थापा नाउ just अभी मैंने आपके सामने लिखा था आप टाइम देख सकते हूँ just मैंने लिखा था टेस्टिंग थापा नाउ because यह एक real time database है आपको और क्या ची है and यहाँ पर आप देख सकते हो आपने बिजनेस को एक लेवल उपर लेके जाना चाहते है आप मल्टिपल वेबसाइट करोगे मन में नोर्ड में रियक्त में अगर आप उसको अपने खुद के सर्वर पर होस्ट करना चाहते हो and if you don't know कि मन या रियक्त की प्रोजेट को हम कैसे होस्ट कर सकते आपको मेरे वेबसाइट पर अगर आप देखोगे so we have this awesome link में आप लोगो को क्लिक कर देना है जब आप इस पर क्लिक करते तो आप इस तरह किसे होस्टिंजर के सर्वर पर आ जाओगे होस्टिंग पर आपको चलना है and अगर आपको मन रियक्त नोट कुछ भी होस्ट करना हो you need only one होस्टिंग प्लैन and that is your virtual private server VPS जिसमें आपको अपना खुद का सर्वर मिलेगा and वहाँ पर आप कुछ भी होस्ट कर सकते हो प्राइस बहुत ही ज्यादा लेस है offer बहुत ऑसम है quantity बहुत ज्यादा 40 GB अगर मैं आपको बागी प्लैन दिखाओ तो एक हजार में सिर्फ 60 GB या एक हजार में सिर्फ 30 GB जो कि more than enough है या ठीक उसके हाँ प्राइस में double हमें disk space मिल रहा है आप चाओ तो VPS 1 भी कर सकते हो 285 per month it's totally up to you so guys I highly recommend कि अगर आपके पास थोड़े amount हो तो go with VPS 2 वाला plan else आप VPS 1 select कर सकते हो which is more than enough and guys अगर आप yearly plan select करते तो you will get one free domain and one free SSL certificate for lifetime time जो कि कोई नहीं देता वना domain ही कितना प्राइस चला जाएगा आपको simply add to card करना है यहां पे ठीक है आप देख सकते हो 48 months आपको 55% का discount मिल रहा है जो कि बहुत ही ज्यादा awesome है लेकिन मैं आपको क्या बाता था कि आप लोगों के लिए एक awesome news and that is 7% का extra coupon code मैं आप लोगों के 1500 कुछ कम कर दिया है यहां पे सिर्फ एक coupon code से जो कि बहुत ही awesome and यह जो 15,000 आपको लग रहा my god 15,000 आपको 48 months के लिए है और हर मैने सिर्फ 265 रुपीज जो की normal है कुछ भी नहीं है ठीक है बहुत ही सस्ता and बहुत ही अच्छा service है और बाता ना चौंगा गाइस यह सब कुछ मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ मैं इसले भी बोल रहा क्यों कि मैं अल्रेड इसको यूज कर रहा हूं आप देख सकते हो कि मैंने यह जान private server वाले plan पे which is more than enough ठीक है आप देख सकते हो कि guys response भी within a minute सामें मिली जाता ठीक है तो simply guys and then आपको submit से क्वे payment कर देना है एक साल का free आपको domain मिलेगा and SSL certificate for lifetime वो भी आपको free मिलने आल है so guys आपको video कैसा लगा नीचे comment करके जरू बाताना इस video को एक like जरू कर दीजेगा दोस्तों के साथ जरू share कीजेगा and बाताना चाहूंगा guys हमारा यह जो playlist आप complete हो चुका है source code बिल्कुल free है जरू check out कीजेगा so guys बाताना चाहूंगा कि अब भी तक अगर आपने मेरे awesome channel था आपर टेक्निकल को सब्सक्राइब नी किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजेगा right side में credit color का bell icon एक घंटी दिखाए देगा hit कीजे click कीजे ताकि आप डेली आसा awesome videos को मिस्ट ना करें so till then guys thank you so much take care कीजेगा